इतने बड़े बड़े काम हमारी सरकार ने किए हैं। सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल चुटकी बजाते हुए हमारी सरकार ने पास किया। इससे क्या क्या लाभ होंगे? पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान के रहने वाले हमारे जो अल्पसंख्यक भाई हैं, स्वाभाविक रूप से उनको नागरिकता मिल जाएगी, क्योंकि उसके पहले किस प्रकार की जलालत की जिंदगी उनको जीनी पड़ती थी, यह बताने की आपको आवश्यकता नहीं है। लेकिन इस मुद्दे को लेकर भी सारे देश भर में गलतफहमी पैदा करने की कोशिश की गई कि साहब या भारत के रहने वाले माइनॉरिटीज, यह नागरिकता समाप्त करने की साजिश है। बहनों भाइयों, ऐसा काम हमारी सरकार नहीं कर सकती। यह कानून नागरिकता लेने वाला कानून नहीं है, यह कानून नागरिकता देने वाला कानून है। लेकिन केवल जानबूझकर गलतफहमी पैदा की गई। तलाक विद्दत, तीन तलाक, मुस्लिम बहनों का कितना उत्पीड़न होता था, आप सबको भी जानकारी है। कोई कहता था इसको bharatiya janata party टच नहीं कर सकती, बवाल हो जाएगा, क्या पैदा हो जाएगा। लेकिन हम लोगों ने चुटकी बजाते हुए इस कानून की भी छुट्टी कर दी। इतने बड़े बड़े फैसले किए। राम जन्मभूमि, राम जन्मभूमि के संबंध में जब हम लोग बोलते थे सार्वजनिक सभाओं में, तो उस समय भी लोग कहते थे, अरे साहब चुनाव आ गया इसलिए राम जन्मभूमि की यह बात कर रहे हैं। लेकिन आपने देखा धीरे धीरे मार्ग प्रशस्त होता गया और इस देश की सबसे बड़ी अदालत ने राम जन्मभूमि के बारे में फैसला दे दिया। बहनों भाइयों, अब अयोध्या की धरती पर जहां भगवान राम पैदा हुए थे, वहां पर अब भव्य राम मंदिर बनने से हमें दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती है। अब वहां राम मंदिर बनने का यह सिलसिला प्रारंभ हो चुका है। कई ऐसे महत्वपूर्ण फैसले पिछले छह वर्षों के अंदर इस हमारी सरकार ने किए। और जैसा मैंने पहले कहा कि अंतर्राष्ट्रीय जगत में हमारे भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है, तो एक तो ताजा उदाहरण मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। जी सेवन, जी सेवन देशों की बैठक में इस बार भारत को आमंत्रित किया गया है। तो बहनों भाइयों, हमारा देश तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। सारी दुनिया में भारत का मस्तक ऊंचा हुआ है। इसलिए हम सभी लोगों को यह संकल्प लेना है कि मोदी जी के नेतृत्व में जो हमारी सरकार काम कर रही है और जिस तरीके से काम कर रही है, इसके आधार पर हमको अपना विश्वास भी पक्का करना है, संकल्प भी हमको लेना है कि हम एक सशक्त, स्वाभिमानी और आत्मनिर्भर हम भारत का निर्माण का, का, का निर्माण करेंगे और एक भारत श्रेष्ठ भारत के लक्ष्य को हम हासिल करके ही दम लेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी।